आज से दो ढाई साल पहले कुछ ऐसी mobile loan application play store पर थी जिनमें से रूपी मैक्स, क्रेजी रूपी इत्यादि, जो कि व्यक्ति को व्यक्ति के पैन कार्ड, आधार कार्ड पर आसानी से लोन दे देती थी। अगर कोई व्यक्ति उनका भुगतान करने में थोड़ी सी भी देरी करता, उनके रिकवरी एजेंट कभी तो कहते कि मैं फलाना डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, मैं फलाना पुलिस ऑफिसर बात कर रहा हूँ, कभी कुछ बताते आप पेमेंट कीजिए अन्यथा ऐसा हो जाएगा। वो ऐसा तक करते कि मैं सिविल डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, आप मुझे जो आपकी ईएमआई है उसका दुगना पेमेंट कर दीजिए और आपने जो अब तक अपने सिविल में रिपोर्ट किया है, जो आपका CIBIL SCORE खराब हुआ है, उसको हम बेहतर कर देंगे। अभी मेरे पास में एक व्यक्ति की ईमेल आई जिनका नाम है रवि कुमार। रवि कुमार का कहना है, आज से कुछ टाइम पहले मैंने कुछ मोबाइल लोन एप्लीकेशंस के जरिए लोन लिया था और मैं उसका भुगतान नहीं कर पाया था और मेरे सिविल में पूरे तरीके से अब एक्टिव दिखा रहा है, मेरा सिविल डैमेज हो गया, मेरे को मोबाइल वगैरह फाइनेंस करा रहा था, पूरे तरीके से मुझे फाइनेंस पर मोबाइल वगैरह नहीं दिया। अब मेरे पास में एक व्यक्ति कॉल करके बताता है कि आपका जो CIBIL SCORE है वो 300 के लगभग अगर हो गया है या फिर 400 भी है, 500 भी है, आप 835 करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको हमें 910 रुपए की पेमेंट करनी है, आपका CIBIL SCORE जो है हम इंक्रीज कर देंगे क्योंकि हम सिविल डिपार्टमेंट से बात कर रहे हैं। व्यक्ति बहुत से ऐसे होते हैं जिनको पूरे तरीके से इंफॉर्मेशन होती है, जानकारी होती है कि हाँ भाई आ, ऐसा मतलब हो नहीं सकता, तो वो इनके झांसे में नहीं फंसते हैं। अब रवि कुमार जो हैं इनके झांसे में फंस गए, उनके साथ में हो गया फ्रॉड। लगभग एक महीने का इंतजार किया कि भाई मेरा CIBIL SCORE बेहतर हो जाएगा, मैं बेहतर तरीके से फिर लोन वगैरह किसी भी कंपनी से ले पाऊंगा, लेकिन CIBIL SCORE बेहतर नहीं हुआ क्योंकि वो फर्जीवाड़ा था, फ्रॉड व्यक्ति था, वो लुटेरा था। देखिए आज की डेट में क्या हो गया है, इनका जो धंधा पानी है वो बंद हो गया है रिकवरी एजेंट्स का, ठीक। अब जब इनका धंधा पानी बंद हो गया है तो ये किसी ना किसी तरीके से ये पेमेंट चाहते हैं कि व्यक्ति पेमेंट करे, चाहे कैसे भी आए। तो ये क्या कर रहे हैं आज की डेट में, डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। कहीं जाएंगे लोन के एड्स लगा देंगे, आपने देखा होगा फेसबुक पर आपको बहुत सारे ऐसे एड्स मिलेंगे, आपको प्ले स्टोर पर भी बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस मिलेंगी। व्यक्ति क्या करता है, इन पर अप्लाई करता है और अप्लाई करने के बाद में उसका सारा डेटा कलेक्ट करके कह देते हैं कि आपको कोई लोन वगैरह नहीं मिलेगा। उससे डेटा लेकर के उसकी इंफॉर्मेशन चेकआउट करके उसको कहते हैं आपको इतने रुपए का लोन चाहिए, आपका CIBIL SCORE खराब है, इस वजह से आपको लोन नहीं मिला, फलाना ढिकाना, उसके सामने काफी मतलब रख देते हैं चीजें। अभी मैं एक व्यक्ति की वीडियो देख रहा था यूट्यूब पर, तो वो कह रहा है कि यूट्यूबर कि अगर आप अपना CIBIL SCORE बेहतर करना चाहते हैं, आपके पास में सिर्फ एक सिर्फ उपाय क्या है, उपाय ये है कि भाई आप एक क्रेडिट कार्ड ले लो और क्रेडिट कार्ड लेने के बाद में आप उसकी पेमेंट कंटिन्यू करो। उसकी जो पेमेंट है उसमें क्या करें, आप जो लिमिट मिलती है उससे ओवर ना जाएं, उससे नीचे ही नीचे आप पेमेंट रखें, आपका CIBIL SCORE बेहतर हो जाएगा। अब मुझे आप एक बात बताइए, डेफिनेटली ऐसी कंपनीज हैं जो कि आपको इजी वे में क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करा देती हैं, CIBIL SCORE वगैरह चेकआउट नहीं करती है, इजीली क्रेडिट कार्ड दे देती हैं। लेकिन क्रेडिट कार्ड अगर आप लेते हैं तो आप एक बात समझिए, ऐसा ये मेरा व्यक्तिगत मानना है, अगर आप एक रुपए का खर्चा करना चाहते हैं मंथ में तो आपका खर्चा डबल होगा। क्यों? क्योंकि आपके मन में आएगा कि हाँ भाई कुछ ले लिया जाए, आप क्या करेंगे, क्रेडिट कार्ड निकाला, पेमेंट कर दी, फिर किसी भी तरीके से थोड़ी सी दिक्कत आएगी, आप उसकी पेमेंट नहीं कर पाएंगे, तो एक तरीके से आप डिफॉल्टर हुए। क्रेडिट कार्ड को लेकर के जो मेरा व्यक्तिगत मत है वो ये है कि अपने गले में खुद ब खुद ही फंदा डालना, क्रेडिट कार्ड का मानना ऐसा है। अगर आप वाकई में ही अपने सिबिल को बेहतर करना चाहते हैं तो आपके सामने ऑप्शन क्या है? आपके सामने पहला ऑप्शन है कि आप कंटिन्यू पेमेंट कीजिए। अगर आप किसी प्रकार का कोई भी सेटलमेंट वगैरह करेंगे तो आपका CIBIL SCORE कोई भी बेहतर नहीं करा सकता, क्योंकि सिबिल एक ऐसा हथियार है इनके पास में कि उससे ये व्यक्ति के पूरे तरीके से पता कर सकते हैं कि व्यक्ति का नेचर कैसा है, इसका पेमेंट करने का क्या तरीका है, ये सही भी है या नहीं है। तो सिबिल का तो हिसाब कुछ ऐसे है। अगर सिबिल में ही इस प्रकार से पैसे देकर के इंप्रूवमेंट होने लगे तो भाई इतने बड़े-बड़े व्यक्ति हैं जिनके लोन डिफॉल्ट हो गए, वो अपने सिबिल को बेहतर कर लेंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता। सिबिल बेहतर करने का पहला उपाय तो यही है कि भाई अपनी कंटिन्यू आप पेमेंट वगैरह करें, आप भली बात इस बात को अच्छे से जानते हैं। दूसरा उपाय आपके पास में क्या है? दूसरा उपाय है आपके पास में कि आप या तो फिर गोल्ड लोन लें और गोल्ड लोन की आप कंटिन्यू पेमेंट करें, आपका CIBIL SCORE increase हो जाएगा, राइट। अन्यथा कोई ऐसा उपाय नहीं है। जो मेरी व्यक्तिगत सोच है, जो मुझे जानकारी है, मैं उसके आधार पर जानकारी दे रहा हूं। बेहतर जानकारी के लिए आप किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर या लीगल एडवाइजर से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं, मेरे द्वारा जो भी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जा रही है वो सिर्फ और सिर्फ जितना मुझे नॉलेज है उसी के आधार पर इंफॉर्मेशन दी जा रही है। अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है, आप इस वीडियो को लाइक करके जा सकते हैं, अच्छा नहीं लगा वीडियो को आप डिसलाइक करके जा सकते हैं। किसी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं आप मुझे ईमेल कीजिए, आप मुझे Comment कीजिए, मैं विद इन 24 टू 72 आवर्स के अंदर अंदर अपने कंटेंट को बेहतर करने का प्रयास करूंगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो गाइज आप मुझे ईमेल के जरिए और Twitter के जरिए भी सूचित कर सकते हैं। 24 आवर्स के अंदर अंदर वीडियो लाने का पूरा प्रयास रहेगा। मैं फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। मैंने अपने सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिए हैं। आप मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मुझे फॉलो कीजिएगा। मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मैं दूंगा ही दूंगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में भी दे दूंगा। आप मेरे telegram channel को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।